हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका N V Education में। तो आज हम कर रहे हैं अपनी Chapter 19 का अगला पार्ट, क्वेश्चन नंबर 3 से शुरू करेंगे। इससे पहले वाले दो क्वेश्चंस जो करवाए हैं उसके वीडियोस जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। देखिए 3 नंबर क्या लिखा हुआ है, 24 सेंटीमीटर व्यास वाले लंब वृत्ताकार बेलन की आकृति के पात्र में कुछ जल है। 6 सेंटीमीटर आधार का व्यास और 4 सेंटीमीटर उच्चता वाले 60 ठोस शंकु की आकृति के लोहे के टुकड़े को उस जल में पूर्ण रूप से डुबाने पर जल की ऊंचाई कितनी हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर क्या है, एक बेलन है, एक बेलनाकार बर्तन है, ठीक है। और इस बर्तन में क्या है, इस बर्तन में थोड़ा सा पानी भरा हुआ है। मान लिया जो पानी है वो यहाँ तक भरा हुआ है, ठीक है। अब इस बर्तन में जैसे ही मैं कुछ डालूंगा, ठीक है, यहाँ पे जैसे शंकु बोला है, अगर मैं शंकु डालता हूँ, कुछ शंकु यहाँ पर डाल देते हैं, तो क्या होगा कि शंकु जो है अपने आयतन के बराबर पानी में जगह ले लेगा और उतना ही आयतन में पानी जो है वो ऊपर की तरफ उठ जाएगा, ठीक है। तो जब इस तरह की बात हो कि किसी तरल में किसी ठोस को डाल दिया गया तो वो तरल जो है कुछ ऊपर तक चला आया, मतलब हमें सीधे सीधे बोलने का ये कोशिश किया जा रहा है कि हमें आयतन के बारे में पता करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आयतन किसका, तो जितना शंकु का आयतन होगा उतना ही आयतन में पानी बढ़ेगा। तो सबसे पहले शंकु का आयतन निकालते हैं। तो शंकु का आयतन, अब शंकु का आयतन क्या होता है, तो होता है 1/3 पाई are square H, ठीक है, ये होता है। अब इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, तो इसके लिए हमें चाहिए आर और शंकु का ऊंचाई। तो यहाँ पे 6 सेंटीमीटर आधार का व्यास दिया हुआ है शंकु के बारे में, ठीक है। तो आधार का व्यास कितना है यहाँ, 6 सेंटीमीटर। हमें व्यास नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए होता है, हमेशा हम अर्धव्यास पे काम करते हैं। तो अर्धव्यास बराबर 6/2 यानी 3 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये हो गया आर। इसके बाद हमें क्या पता करना है, तो उच्चता यानी ऊंचाई यहाँ पे दी हुई है और ऊंचाई दी हुई है कितनी, 4 सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम निकाल सकते हैं कि एक शंकु का आयतन कितना हो सकता है। तो एक शंकु का आयतन, तो एक शंकु का आयतन ये क्या हो जाएगा, 1/3 पाई are square H, यानी कि 1/3 22/7 are square यानी कि 3 का स्क्वायर यानी 9 और एच यानी 4, ठीक है। तो यहाँ से 3 और ये 3 3 9, बाकी सब ऐसे ही हम छोड़ देते हैं। कितना हो गया ये, 22 गुना 3 गुना 4/7, इतना घन सेंटीमीटर, ठीक है। इसको मैं अभी गुना नहीं करूंगा, बाद में देखते हैं। और शंकु कितने सारे हैं, 60 है। तो एक शंकु का आयतन अगर इतना है तो 60 शंकु का आयतन कितना होगा, 60 शंकु का आयतन बराबर हो जाएगा 60 गुना ये पूरा 22 गुना 3 गुना 4/7, ओके, इतना घन सेंटीमीटर। अच्छा, अब बारी आती है कि पानी कितना उठेगा। तो कितना आयतन में पानी उठेगा, तो जितना इन 60 शंकुओं का आयतन है उतना ही आयतन में पानी उठेगा। ठीक, अब उसके लिए अब पानी किस में भरा हुआ है, तो पानी बेलनाकार बर्तन में भरा हुआ है जिसका व्यास दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर। ठीक है, तो अब बेलन में ही जो ऊंचाई बढ़नी होगी सो बढ़ेगी। तो अब बेलन के बारे में बात करते हैं, तो बेलन का आयतन ये क्या होता है, तो होता है पाई are square H. अब जो पानी है वो बेलन के आकार में ही है और इसी आकार में ही ऊपर की तरफ बढ़ेगा। ठीक है, जिसमें उस बेलन का व्यास दिया हुआ है, व्यास कितना है 24 सेंटीमीटर। ठीक है, 24 सेंटीमीटर। तो अर्धव्यास क्या हो जाएगा इसका, 24/2 यानी 12 सेंटीमीटर। ठीक है, ये हो गया। अब क्या है कि जितना पानी उठेगा उसका आयतन और 60 शंकु का आयतन ये दोनों बराबर होंगे। तो हम लिख देते हैं यहाँ पे प्रश्नानुसार क्या बोल रहे हैं कि बेलन में उठे पानी का आयतन। अच्छा, यहाँ पे मैं मान लेता हूँ कि माना पानी h centimetre ऊंचाई तक बढ़ा। ठीक है, ठीक है, तो ऊंचाई क्या हो गई, h हो गई। तो अब आयतन क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा पाई are square यानी कि 12 का स्क्वायर गुना गुना और ये h, और ये आयतन किसके बराबर होगा, ये आयतन बराबर होगा इस पूरे के। ठीक है, तो ये हो गया 60 गुना 22 गुना 3 गुना 4/7। ठीक, तो बस यहाँ से सॉल्व करना है और h का वैल्यू निकालना है और वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ हो गया 22/7 गुना 12 गुना 12 गुना h बराबर 60 गुना 22 गुना 3 गुना 4/7। तो यहाँ से h को छोड़ करके बाकी सब उधर, तो h बराबर 60 गुना 22 गुना 3 गुना 4। अच्छा, ये नीचे का 7 चला जाएगा ऊपर, और ये जो ऊपर तीनों नंबर है 12 12 और 22 ये सब नीचे चले जाएंगे। नीचे 7 ऑलरेडी है एक, 22 गुना 12 गुना 12। आप चाहे तो इधर ही काट सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं थोड़ा सा सबके लिए बताने के लिए काट देता हूँ। चलो साथ साथ यहाँ से गया 22 22 यहाँ से चला गया। अच्छा देखिए 3 चौक 12 और ये 12 कट गया, ठीक है, और यहाँ से 12 25 60, यानी ऊंचाई कितनी हो गई, 5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो पानी की ऊंचाई कितनी बढ़ेगी, 5 सेंटीमीटर बढ़ेगी। चलिए करते हैं अगला सवाल। देखिए अगला क्या है कि चार नंबर सॉरी, एक ही आधार के व्यासार्ध एवं समान उच्चता वाले एक ठोस शंकु एवं एक ठोस लंब वृत्ताकार बेलन के वक्रतल का क्षेत्रफल का अनुपात जो है 5:8 होने से उनके आधार के व्यास व ऊंचाई का अनुपात निकालिए। सिंपल सा सवाल है। यहाँ पे हमें क्या दिया हुआ है, वक्रतल का क्षेत्रफल का अनुपात। तो हमें इनके आधार का अर्धव्यास और उच्चता अगर समान है तो मान लिया कि माना जो अर्धव्यास है, अर्धव्यास r है और ऊंचाई बराबर h है। ठीक है, ये हो गया। अच्छा, अब क्या है कि एक लंब वृत्ताकार बेलन और एक ठोस शंकु, तो अब दोनों के वक्रतल का क्षेत्रफल, सबसे पहले शंकु के वक्रतल का क्षेत्रफल, शंकु का वक्रतल का क्षेत्रफल क्या होता है, होता है पाई आर एल, है ना। अच्छा, इसके बाद बेलन के वक्रतल का क्षेत्रफल क्या होता है, तो 2 पाई आर एच। ओके, अब क्या बोला है कि इन दोनों का अनुपात जो है वो 5:8 है, सॉरी ओके। तो अब प्रश्नानुसार पाई आर एल अनुपात 2 पाई आर एच बराबर 8 बटा कितना है, 5/8, सॉरी 5/8। तो इधर से इधर काट दो, 5 पाई पाई कट गया, आर आर कट गया, क्योंकि दोनों बराबर हैं। तो बचा क्या हमारे पास, एल बटा एच बराबर 5 को 2 से गुना करेंगे बटा 8, यानी एल बाई एच बराबर 10/8। तो यहाँ पे हमें मिला क्या, हमें मिला तिर्यक ऊंचाई और ऊंचाई के बीच में संबंध। लेकिन हमसे क्या पूछा है, उसके व्यास और ऊंचाई में अनुपात कितना होगा ये पता करना है। ठीक, तो व्यास क्या होगा यहाँ से हम निकाल सकते हैं, एक फॉर्मूला मैंने बताया LHR में क्या फॉर्मूला होता है कि L square बराबर h square plus r square, ये होता है। यहाँ तो अनुपात में दिया, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, मान लेते हैं कि माना एक उभयनिष्ठ अनुपात यानी कॉमन रेशियो अनुपात जो है वो कितना x है। ठीक, तो इसके हिसाब से क्या हो गया कि L बराबर 10x और h बराबर 8x। ठीक है, एकदम पूरा सीधे सीधे, ये L का वैल्यू है, ये h का वैल्यू है। तो r क्या हो जाएगा, यहाँ से निकाल सकते हैं हम फॉर्मूला में कि L square equal to h square plus r square. तो वैल्यूज पुट करो यहाँ पे, तो ये हो गया 10x का स्क्वायर बराबर h यानी 8x का स्क्वायर बराबर r sorry plus r square. तो ये हो गया 100x square minus 64x square equal to r square. ये वाला पूरा दूसरे तरफ 8x को दूसरे तरफ लेके चले गए, तो यहाँ कितना बचा 36x square बराबर are square. तो r बराबर क्या हो जाएगा √36x square यानी 6x। ठीक है, ये तो हो गया r। हमसे पूछा क्या, हमसे अर्धव्यास पूछा है क्या? नहीं, हमसे पूछा है क्या व्यास, आधार के व्यास और ऊंचाई में क्या अनुपात है। अगर अर्धव्यास पूछता तो हम इस तरह से लिखते हैं कि अर्धव्यास अनुपात, इसीलिए दे करके अर्धव्यास अनुपात ऊंचाई बराबर जो भी यहाँ दिया हुआ है 6x अनुपात 8x। ठीक है, उसके बाद इस तरह से करके हम काट दे सकते थे, x x cut गया, यहाँ 3 और यहाँ पे 4 यानी 3:4। ये अर्धव्यास और ऊंचाई में संबंध है, लेकिन हमसे ये नहीं पूछा, हमसे क्या पूछा है, व्यास पूछा है। तो व्यास कितना होता है, तो व्यास होता है 2 गुना r यानी कि 6x गुना 2 यानी 12x। और ऊंचाई दी हुई है 8x, ऊंचाई है 8x। अब इन दोनों का अनुपात क्या हो जाएगा, तो व्यास अनुपात ऊंचाई बराबर क्या होगा 12x अनुपात 8x। तो इसको काट दो अब, 12x by 8x, तो x x cut गया, 4 3 12, 4 दूनी 8 यानी कि 3/2, मतलब अनुपात क्या हो गया 3:2, और यही है इसका आंसर। ओके, तो चलिए हम बाकी के सवाल करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।